भारतीय नौसेना के मार्कोस कमांडो का सफल ऑपरेशन, सोमालिया में हाईजैक जहाज से सुरक्षित निकाले गए 21 क्रू मेंबर, इनमें 15 भारतीय arabsagar में सोमालिया के तट के पास हाईजैक हुए जहाज पर भारतीय नौसेना का ऑपरेशन शुक्रवार रात पूरा हो गया है। 15 भारतीयों समेत सभी 21 क्रू मेंबर्स को सुरक्षित निकाल लिया गया। नौसेना के मार्कोस कमांडो ने जहाज की सर्चिंग की। इस दौरान समुद्री लुटेरे जहाज पर नहीं मिले। हाईजैक किए गए जहाज को छुड़ाने के लिए नौसेना के जहाज इंस चेन्नई को रवाना किया गया था। माना जा रहा है कि भारतीय नौसेना की सख्ती चेतावनी से डरकर हाईजैकर जहाज को छोड़कर भाग गए। पाँच माइनस छह समुद्री लुटेरे हथियारों के साथ जहाज पर उतरे थे। मामला 4 जनवरी का है, लेकिन इसकी जानकारी शुक्रवार को सामने आई। लाइबेरिया के फ्लैग वाले इस जहाज का नाम लीला नोफोक है। भारतीय नौसेना ने बताया कि जहाज ने ब्रिटेन के maritime trade operations UKMTO portal पर एक संदेश भेजा था। इसमें कहा गया था कि 4 जनवरी की शाम को पाँच माइनस छह समुद्री लुटेरे हथियारों के साथ जहाज पर उतरे। हाईजैक होने से पहले जहाज से आखिरी बार 30 दिसंबर को संपर्क हुआ था। भारतीय नौसेना ने कहा, हाईजैक की सूचना मिलते ही एक मैरीटाइम पेट्रोलिंग एयरक्राफ्ट P8I को जहाज की तरफ रवाना किया गया। मर्चेंट वेसल की सुरक्षा के लिए इंस चेन्नई को भी भेजा गया। मरीन ट्रैफिक के मुताबिक जहाज ब्राजील के पोर्टो do एकू से बहरीन के खलीफा बिन सलमान पोर्ट जा रहा था। ये 11 जनवरी को लोकेशन पर पहुंचने वाला था। वहीं वेसल फाइंडर के मुताबिक जहाज से आखिरी बार 30 दिसंबर को संपर्क किया गया था। जहाज को किसने हाईजैक किया, इसकी जानकारी फिलहाल सामने नहीं आई है। भारतीय नौसेना ने बताया कि जहाज ने ब्रिटेन के maritime trade operations UKMTO portal पर एक संदेश भेजा था। इसमें कहा गया था कि 4 जनवरी की शाम को पाँच माइनस छह समुद्री लुटेरे हथियारों के साथ जहाज पर उतरे। अरब और लाल सागर में इन दिनों मर्चेंट वेसल पर हमले की घटनाएं लगातार बढ़ती जा रही हैं। इससे पहले 14 दिसंबर को भी समुद्री लुटेरों ने माल्टा के एक जहाज को हाईजैक कर लिया था। हाईजैक किए गए जहाज को छुड़ाने के लिए नौसेना के जहाज इंस चेन्नई को रवाना किया गया था। माना जा रहा है कि भारतीय नौसेना की सख्ती चेतावनी से डरकर हाईजैकर जहाज को छोड़कर भाग गए।